हेलो बच्चों, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ आप बढ़िया और मज़े में होंगे। बच्चों, आज हम समझेंगे मुहावरे क्या होते हैं। मुहावरे वाक्य के अंश होते हैं, यानी वाक्य के से छोटे होते हैं मुहावरे। इसका अपना कोई अस्तित्व नहीं होता है। मुहावरे अपना सामान्य अर्थ ना देकर विशेष अर्थ प्रकट करते हैं। भाषा को प्रभावशाली और रोचक बनाने के लिए मुहावरों का प्रयोग किया जाता है। यानी कि जिस वाक्य में हमने मुहावरे का प्रयोग किया, वो वाक्य बहुत ही प्रभावशाली बन जाता है। तो चलिए कुछ मुहावरे पढ़ते हैं और समझते हैं उनके अर्थ को और उनका वाक्य में कैसे प्रयोग किया जाता है, इसको भी समझेंगे। पहला मुहावरा है आंखें खुलना। इसका क्या अर्थ होता है? होश आना। इसका वाक्य में कैसे प्रयोग करेंगे? जब रवि ने अपनी लापरवाही से काफ़ी नुकसान उठा लिया, तब उसकी आंखें खुली। देखा कैसा मुहावरा आते ही ये वाक्य कितना अच्छा हो गया। अगला है आंखें दिखाना। इसका अर्थ है क्रोध करना या डराना। वाक्य में कैसे प्रयोग होगा इसका? यह फूलदान मैंने नहीं तोड़ा, आंखें क्यों दिखा रहे हो? आंखें फेर लेना, इसका अर्थ है बदल जाना। वाक्य प्रयोग देखते हैं इसका। स्वार्थी मित्र काम निकलने के बाद आंखें फेर लेते हैं। अक्ल पर पत्थर पड़ना, इसका अर्थ है बुद्धि खराब हो जाना। शायद मेरी अक्ल पर पत्थर पड़ गए थे जो मैंने तुम्हारा विश्वास किया। अगला मुहावरा है आंख लगना, यानी नींद आना। दर्द के मारे रात भर मेरी आंख नहीं लगी। अंगूठा दिखाना, मना कर देना। जब मैंने अपने मित्र से कुछ रुपए उधार मांगे तो उसने अंगूठा दिखा दिया। आंखों का तारा, यानी बहुत प्यारा या बहुत प्रिय, इसका अर्थ है। अब इसका वाक्य प्रयोग समझते हैं। राहुल अपने माता-पिता की आंखों का तारा है। अगर मगर करना, यानी टाल मटोल करना या बहाने बनाना। यदि आप मेरी सहायता नहीं करना चाहते हो तो साफ मना कर दो, अगर मगर क्यों करते हो। तो चलिए कुछ और मुहावरों को समझते हैं, जैसे आंखें पथराना, यानी इंतज़ार या प्रतीक्षा करते थक जाना। अब इसका वाक्य में प्रयोग कैसे करेंगे उसे समझते हैं। तुम्हारी प्रतीक्षा करते करते मेरी तो आंखें पथरा गई। अंधे की लाठी, यानी एकमात्र सहारा। नवीन अपने माता-पिता के लिए अंधे की लाठी है। अगला मुहावरा है हमारा दांत खट्टे करना, इसका अर्थ है बुरी तरह हराना।
कारगिल में भारतीय सैनिकों ने पाकिस्तानियों के दांत खट्टे कर दिए। अगला मुहावरा है हमारा दाल ना गलना। इसका अर्थ है काम ना बनना। चलते बनो, यहाँ तुम्हारी दाल नहीं गलेगी। अगला मुहावरा है हमारा ऊंट के मुंह में जीरा। इसका अर्थ है ज़रूरत से बहुत कम। दो रोटियां मेरे लिए ऊंट के मुंह में जीरे के समान है। तो उम्मीद करती हूँ बच्चों, आप मुहावरों के विषय में समझ गए होंगे और यहाँ जितने भी मुहावरे हमने पढ़े हैं उन्हें जान गए होंगे और उनके अर्थ को जान गए होंगे। अब आप इन मुहावरों को समझकर उनका वाक्य में प्रयोग करने का अभ्यास स्वयं कीजिए।